Hello friends, welcome to JavaFX tutorial and आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं TreeView के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So friends, TreeView is a JavaFX control that displays hierarchical data in a tree like structure. तो अगर आपके पास कोई हायरार्किकल डेटा है और आपको उसको ट्री की फॉर्म में डिस्प्ले कराना है तो आप JavaFX में TreeView का यूज़ कर सकते हो। तो आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो इस तरह के ये ट्री के एग्जाम्पल हैं। तो ट्री में क्या होता है, एक रूट नोड होता है और आ, कई सारी नोड्स उस रूट नोड के साथ जुड़ी रहती हैं। ओके, और ये आपस में मिलकर एक ट्री की ए फॉर्म को क्रिएट करते हैं। ओके, तो जैसे यहाँ ट्री एक रूट नोड है, उसके अंदर product one, product two, product three, product four, इस तरह की ये सब नोड्स हैं। ओके, एंड प्रोडक्ट वन के अंदर फर्दर कुछ नोड्स हैं जैसे प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट नेम। तो ये इस तरह से एक ट्री है। ओके, इसी तरह से यहाँ राइट साइड में एक फूड का ट्री है जिसमें फूड एक रूट नोड है, then vegetable, dessert and fruit उसकी सब नोड्स हैं, देन वेजिटेबल्स की सब नोड्स हैं बीन्स, पीज, लेटस। ओके, इसी तरह से ये डेजर्ट के अंदर हैं। तो ये भी एक फूड का ट्री है। तो अगर मैं ट्री का आपको रियल एग्जांपल दिखाऊं तो आप सिस्टम में जो अगर आप अपने देखे होगे तो हमें जो सिस्टम में फोल्डर स्ट्रक्चर, जो फाइल स्ट्रक्चर जो हमें डिस्प्ले कराया जाता है वो भी हमें ट्री की फॉर्म में डिस्प्ले कराया जाता है। जैसे कि आप यहाँ देखते हैं, तो आप मान लीजिए यहाँ फाइल्स है तो फाइल्स यहाँ मेरा रूट नोड हो गया। ओके, देन फाइल्स के अंदर तीन नोड हैं, picture, music, videos and pictures के अंदर फर्दर कुछ नोड्स हो गई, म्यूजिक के अंदर कुछ म्यूजिक सॉन्ग हैं, ओके, एंड वीडियोस के अंदर कुछ वीडियोस पड़ी हुई हैं। तो इस तरह से ये भी हमें एक ट्री की फॉर्म में डिस्प्ले कराया जाता है। तो चलिए इस वीडियो में हम कुछ टॉपिक पढ़ने वाले हैं, वो हम इस एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो इस वीडियो में हम जो कवर करने वाले हैं, सबसे पहले हम सीखेंगे how to create a tree view, एक TreeView को कैसे क्रिएट करेंगे, देन उसके अंदर नोड को कैसे क्रिएट करते हैं वो सीखेंगे, देन हम रूट नोड को TreeView में ऐड करेंगे। ओके, देन रूट नोड की सब नोड्स कैसे क्रिएट करेंगे वो भी हम सीखेंगे, देन रूट नोड को हाइड या शो कराएं कराना है तो वो कैसे करेंगे, देन लास्ट में हम ये अगर वो सीखेंगे, अगर ट्री के अंदर मान लीजिए ट्री के अंदर यूज़र ने किसी नोड पर क्लिक कर दिया, मतलब किसी नोड को सिलेक्ट करता है अगर यूज़र, तो हमें उस नोड को डिस्प्ले कराना है। ओके, हमें मतलब शो कराना है कि यूज़र ने कौन सी नोड को सिलेक्ट किया है। तो इस तरह से हम इसमें इवेंट हैंडलिंग परफॉर्म करना भी सीख लेंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम इसी एग्जांपल को लेंगे, मतलब हम एक फाइल को क्रिएट करें, फाइल्स रूट नोड को क्रिएट करेंगे, उसके अंदर तीन नोड बनाएंगे, देन उसके अंदर फर्दर नोड्स बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं एक्लिप्स के अंदर और इस प्रोग्राम को बनाते हैं।
तो चलिए आ गए हैं हम एक्लिप्स के अंदर, और एक्लिप्स के अंदर भी आप यहाँ लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, ये भी हमें जो फोल्डर स्ट्रक्चर है ये भी हमें TreeView के फॉर्म में दिखाया जाता है, इसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास एक सिंपल एग्जांपल है, नॉर्मल अभी प्रोग्राम है, कुछ नहीं किया। अभी हम इसके अंदर TreeView ऐड करेंगे। अभी अगर मैं इसको आपको रन कराऊंगा तो सिंपल फ्रेम डिस्प्ले होगा, वो आप जानते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ एक TreeView बनाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसको रन करके ही दिखा देता हूँ, ताकि आ, मुझे, क्योंकि आपको कुछ डिफरेंस भी दिखाना है। तो यहाँ राइट क्लिक करेंगे एंड इसे रन करेंगे। तो अगर मैंने आपको इसको रन किया तो आप देख सकते हैं यहाँ ये इस तरह से आ रहा है। ओके, तो चलिए हम क्या करते हैं, इसको साइड में रख लेते हैं। अभी हम इस इसमें एक TreeView बनाते हैं। ओके, तो यहाँ comment डाल दो क्रिएटिंग TreeView. तो TreeView को क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना है, TreeView के एक नोड बनाने, आ, मतलब TreeView का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। सो TreeView, और इसमें हमें जेनरिक टाइप भी पास करना होगा। तो जेनरिक टाइप हम इसको बता देंगे किस टाइप का हम TreeView बना रहे हैं। तो हम स्ट्रिंग टाइप का बना रहे हैं, मतलब इसके अंदर हम स्ट्रिंग टाइप की नोड रखने वाले हैं। तो tree view string tree view equal to new tree view. Okay, चलिए इसे इंपोर्ट भी करेंगे TreeView, इसको यहाँ से हटा देते हैं। ओके, चलिए TreeView हमारा क्रिएट हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, इस TreeView को अपने रूट पेन में ऐड कर देंगे। तो root pane dot set center, क्योंकि बॉर्डर पेन है तो मैं सेट सेंटर इसको सेंटर में ऐड कर देता हूँ रूट पेन में TreeView को। ओके, तो चलिए हमारा TreeView ऐड हो चुका है। तो अब पर अगर मैं इसको अभी रन करके दिखाऊं और पिछले वाले जो प्रोग्राम है, पिछले वाले जो आउटपुट है उसे भी मैं साइड में रख लेता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हो कुछ बेसिक डिफरेंस इसके अंदर आपको नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ मैं अगर आपको क्लिक करके दिखाता हूँ तो यहाँ कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ हमें क्लियरली एक ब्लू कलर का बॉर्डर जो कि फोकस से आता है वो दिख रहा है। ओके, मतलब इसके अंदर TreeView ऐड हो चुका है, लेकिन वो दिख क्यों नहीं रहा है हमें, क्योंकि हमने उसमें कोई नोड ऐड नहीं किया। ओके, तो TreeView ऐड हो चुका है। तो चलिए ये ही मुझे आपको दिखाना था बेसिक डिफरेंस। तो TreeView हमारा बन चुका है। अभी हमें इसके अंदर रूट नोड ऐड करनी है। तो रूट नोड ऐड करने के लिए हमें रूट नोड को क्रिएट करना होगा। तो किसी भी नोड को क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक क्लास है, वो हम देखेंगे, क्रिएटिंग अ रूट नोड।
तो नोड को क्रिएट करने के लिए हमारे पास एक क्लास होती है Tree आइटम। तो इसमें भी हमें जेनरिक टाइप पास करना है, तो generic type tree item string, यहाँ हम लिखेंगे root equal to new tree item, tree item, और इसमें हम इसको हमें इंपोर्ट भी करना होगा तो इंपोर्ट कर लेते हैं सी आइटम। ओके, तो रूट नोड हमारी बन चुके हैं, लेकिन हमें इसमें इस टाइट स्ट्रिंग भी पास करना होगा। तो जैसे मैं मुझे इसका नाम रखना है फाइल्स, तो मैंने फाइल्स पास कर दिया। अभी हमें इस रूट नोड को अपने TreeView में सेट करना है, तो हम TreeView में सेट कर देते हैं tree view dot set root node, set root और रूट। ओके, तो एक बार इसे दोबारा से रन करके दिखाता हूँ आपको। तो अभी आप देखोगे कि TreeView के अंदर हमारी रूट नोड ऐड हो जाएगी। ओके, रूट नोड हमारी यहाँ आ चुकी है। तो अभी हमें क्या करना है नेक्स्ट, इसके अंदर फर्दर सब नोड्स क्रिएट करनी है। तो मैं इसके अंदर तीन नोड क्रिएट करूँगा, तो इसी को हम यहाँ से उठा लेते हैं, इसी लाइन को, और यहाँ लिख देते हैं क्रिएटिंग सब नोड्स। तो उसके लिए मैं यहाँ तीन नोड ऐड करूँगा। ओके, आ, जैसे पिक्चर्स, म्यूजिक्स, वीडियोस। ओके, यहाँ भी लिख देता हूँ पिक्चर्स, म्यूजिक्स, वीडियोस। ओके, और इन तीनों को मुझे रूट में ऐड करना है, तो उसके लिए हम लिखेंगे एडिंग टू रूट नोड। इन तीनों को हम रूट नोड में ऐड कर देंगे। ओके, तो उसके लिए हम आ, इसके अंदर एक मेथड है गेट चिल्ड्रन, तो root dot get children dot ये ऑब्जर्वेबल लिस्ट देगा, जिसमें आप इसे वन बाय वन भी ऐड कर सकते हो, या इसके अंदर एक मेथड भी आपको मिलता है ऐड ऑल, तो ऐड ऑल की मदद से आप एक साथ इन तीनों को ऐड कर सकते हो। तो हम एक साथ ऐड करेंगे pictures, musics and videos. Okay, चलिए, तो ये भी ऐड हो चुके हैं। तो अभी अगर मैं इसको रन करूँगा तो रूट नोड के अंदर हमें तीन नोड दिखने चाहिए। तो चलिए चेक करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ एक आइकन आ रहा है, इसे एक्सपेंड करते हैं तो इसके अंदर तीन नोड हमें नज़र आ रही हैं। चलिए हम इसके इन तीनों के अंदर फर्दर नोड्स ऐड कर करते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ और नोड बनाते हैं। तो यहाँ मैं करता हूँ यहाँ पी वन कर देता हूँ, पी वन, एम वन और वी वन, इसी तरह से P one, P two, M one, M two and V one, V two. Okay, इस तरह से मैं यहाँ कर देता हूँ picture one, picture two, music one, music two, video one, video two. हम पिक्चर को हम तीन नोड दे देते हैं। ओके, चलिए, तो अभी मुझे करना क्या है कि picture one, picture two, picture three को मुझे पिक्चर्स वाली नोड में ऐड करना है, म्यूजिक वन, म्यूजिक टू को म्यूजिक वाली नोड में ऐड करना है एंड वीडियोस वाली को वीडियोस में ऐड करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सेम सेम वे अप्लाई करेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ यहाँ लिखेंगे pictures, pictures dot get children dot add P one comma P two comma P three, जितनी भी नोड आपको ऐड करनी है। इसी तरह से म्यूजिक्स डॉट एम वन, इसमें एम वन और एम टू को ऐड करेंगे एंड इसमें V V one comma V two, मतलब वीडियोस वाले को। ओके, यहाँ हम लिख देंगे वीडियोस। तो चलिए, यहाँ डबल आ गया। चलिए, तो ये भी हमारे ऐड हो चुके हैं। एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो अभी क्या होना चाहिए, रूट के अंदर हमें तीन नोड नज़र आने चाहिए और उनके अंदर फर्दर नोड नज़र आने चाहिए। तो अभी आप देख सकते हैं फाइल्स सबसे पहले आ रहा है, तो फाइल्स को एक्सपेंड करते हैं तो तीन नोड नज़र आ रहे हैं, पिक्चर, म्यूजिक, वीडियो, और इसके अंदर भी हमने नोड ऐड कर दिए हैं तो उसके अंदर भी नोड ऐड हो चुके हैं। तो इस तरह से हमने अपना TreeView को क्रिएट करना सीख लिया। ओके, तो चलिए, तो अभी हम देखते हैं कि ये हमने उस टॉपिक में देखा था कि हम सीखने वाले हैं अगर हमें रूट नोड को हाइड करना है तो वो कैसे करेंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो रूट नोड को अगर आपको हाइड करना है तो इसके अंदर आपको एक मेथड मिल जाता है, यहाँ लिख लिख भी देता हूँ मैं, सो और हाइड रूट नोड। उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ लिखना है TreeView डॉट TreeView के अंदर एक मेथड मिलता है set show root, set show root. इसके अंदर ये बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू रहता है, अगर आप फॉल्स पॉज करोगे तो हमारी जो रूट नोड है वो डिस्प्ले होनी बंद हो जाएगी और उसके अंदर वाली नोड डिस्प्ले होंगी। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं पहले हाँ यहाँ फाइल्स नज़र आ रहा था रन करने पर, लेकिन अभी क्या आ रहा है, फाइल्स को हमने हाइड कर दिया तो उसके अंदर वाली नोड नज़र आ रही है। ओके, चलिए, तो इसको मैं दोबारा से डिस्प्ले कर देता हूँ, यहाँ ट्रू कर देता हूँ, ऐसा कीजिए। ओके, तो चलिए ये हमने इसे हाइड करना और शो करना भी सीख लिया। अभी हम सीखते हैं कि अगर यूज़र ने किसी नोड को सिलेक्ट किया है, मान लीजिए किसी नोड पर क्लिक करता है यूज़र, जैसे इस तरह से हमने पिक्चर थ्री को सिलेक्ट कर लिया, तो मैं चाहता हूँ कि जो हमारा नोड सिलेक्टेड है वो कंसोल पर प्रिंट हो जाए। या आप चाहें तो कुछ और एक्शन भी कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए ईजीनेस के लिए कंसोल पर प्रिंट कराना चाहता हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। तो इवेंट हैंडलिंग परफॉर्म कराने के लिए हमारे पास इसके अंदर एक मेथड मिल जाता है। आ, मतलब हमें सिलेक्टेड नोड को डिस्प्ले कराना है ना, तो TreeView के अंदर सिलेक्टेड नोड को गेट करने के लिए इसके अंदर एक मेथड है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो हमें इसका जो सिलेक्शन मॉडल है, इसके अंदर एक सिलेक्शन मॉडल होता है, उसे गेट करना होगा। तो tree view dot get selection model, okay, and इस सिलेक्शन मॉडल के अंदर एक सिलेक्टेड आइटम प्रॉपर्टी होती है, selected item property, selected index property भी है, सिलेक्टेड आइटम प्रॉपर्टी भी है। तो सिलेक्टेड आइटम प्रॉपर्टी, और क्योंकि हमें ये प्रॉपर्टी मिली है तो हम इस प्रॉपर्टी के साथ लिसनर को ऐड कर सकते हैं। ओके, सो हम इसमें लिसनर को ऐड करेंगे, dot add listener. Okay, and इस लिसनर में हम चेंज लिसनर पास करेंगे, तो जब भी ये सिलेक्ट सिलेक्टेड आइटम की वैल्यू चेंज होगी तो ये लिसनर कॉल होगा और हमें जो सिलेक्टेड आइटम है वो मिल जाएगा। ओके, तो इस ऐड लिसनर के अंदर हम एक न्यू चेंज लिसनर पास करेंगे। ओके, न्यू चेंज लिसनर, और इसमें हमें जेनरिक टाइप पास करना है। तो क्योंकि हमें यहाँ सिलेक्टेड आइटम प्रॉपर्टी पर हम इस लिसनर को लगा रहे हैं और जो हमारा आइटम है वो हमारा Tree आइटम टाइप का है, तो हम यहाँ Tree आइटम पास करेंगे। ओके, Tree आइटम, और इसमें हमें अब इसका एब्स्ट्रैक्ट मेथड जो है वो इम्प्लीमेंट करना होगा, तो इम्प्लीमेंट कर लेंगे, तो ये हमें इम्प्लीमेंट करके दे देगा। ओके, तो इस चेंज लिसनर के अंदर तीन आर्गुमेंट्स मिलते हैं आपको, observable value, old value, old value और न्यू वैल्यू। ओके, तो जो अभी हमारी करंट वैल्यू है वो न्यू वैल्यू के अंदर आएगी, तो हम यहाँ न्यू वैल्यू को गेट कर लेंगे। सो न्यू वैल्यू हमारी Tree आइटम टाइप की है, तो अभी हमें क्या करना है, इस न्यू वैल्यू को कंसोल पर प्रिंट कराना है। ओके, तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे system dot out dot print L N. Okay, and यहाँ लिखेंगे सिलेक्टेड आइटम और यहाँ हम न्यू वैल्यू की जो वैल्यू है उसे पेस्ट कर देंगे। लेकिन न्यू वैल्यू को ऐसे पेस्ट नहीं करोगे क्योंकि ये अभी Tree आइटम टाइप का है। इस न्यू वैल्यू से हमें वैल्यू को गेट करना होगा, तो उसके लिए लिखेंगे गेट वैल्यू। ओके, तो इससे हमें स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू मिल जाएगी। तो चलिए अभी हमने इस इवेंट हैंडलिंग को भी सीख लिया है, अभी हम इसे रन करके देख लेते हैं। तो run as Java application, okay. तो अभी आ, अभी मैं क्या करूँगा, एरो कीज़ का यूज़ करूँगा। अभी जैसे कि मैंने जैसे मैंने फाइल्स को सिलेक्ट किया तो अभी आप देख सकते हैं कंसोल पर फाइल्स प्रिंट हो गया। अभी मैं पिक्चर्स को सिलेक्ट कर पिक्चर्स पे जाता हूँ तो पिक्चर्स आ गया। इसे एक्सपेंड करते हैं राइट की की मदद से। Okay, picture one, picture two, picture three, ऐसे ही म्यूजिक वन, म्यूजिक टू, इस तरह से वीडियो वन, वीडियो टू। ओके, लेकिन इसमें अभी आपको एक प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम क्या आएगी, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पिक्चर थ्री पर हूँ या टू पर या वन पर, किसी पर भी आप हो, ओके, और आपने सडनली लेफ्ट की प्रेस कर दिया, मतलब आप यहाँ से सीधा यहाँ पहुँच गए लेफ्ट की की मदद से। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ एक कंसोल पर एरर आ गई। वो एरर क्या है वो हम एक बार देख लेते हैं। वो एरर क्या है कि जैसे ही मैंने पिक्चर थ्री से लेफ्ट की को प्रेस किया पिक्चर्स में जाने के लिए, तो ये आप देख सकते हैं पिक्चर्स पे तो गया, लेकिन पिक्चर्स पर जाने से पहले इसमें एक नल पॉइंटर एक्सेप्शन आई है। ओके, तो हमें इस नल पॉइंटर एक्सेप्शन को ही गेट करना, मतलब हैंडल करना है, तो उसे हम हैंडल करेंगे। तो इस यहाँ हुआ क्या कि ये मेथड दो बार कॉल हो गया, मतलब मैंने लेफ्ट की प्रेस की ना, तो उसकी वजह से किसी वजह से ये दो बार कॉल हो गया और एक बार इसे यहाँ Tree आइटम में नल वैल्यू मिली। तो इस नल वैल्यू को हमें चेक करना होगा। तो यहाँ हम चेक करेंगे प्रिंट कराने से पहले, if new value does not equal to null, तो अगर नल नहीं है तभी हम इस लाइन को प्रिंट कराएंगे। ओके, तो चलिए अभी इसे रन करते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं, मैं यहाँ एरो किसका यूज़ करूँगा। एक्सपेंड किया, पिक्चर पे गया। अभी मैं, अभी आप देखना यहाँ, आ, मैं यहाँ जैसे मैंने पिछली बार किया था, अभी मैं पिक्चर थ्री से आ, लेफ्ट की प्रेस करता हूँ और सीधा पिक्चर्स पे जाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं वो जैसे पहले नल पॉइंटर एक्सेप्शन आई थी, अभी नहीं आई क्योंकि हमने उसे हैंडल कर लिया। तो चलिए इस वीडियो में हमने TreeView को क्रिएट करना भी सीख लिया और काफ़ी सारी चीज़ें सीखी और इवेंट हैंडलिंग परफॉर्म करना भी सीख लिया। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और TreeView का पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लेना ताकि इसी तरह के javafx से रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।